नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ study with vijay sir में। दोस्तों आज मैं क्लॉक पार्ट सेकंड के बारे में इस वीडियो में जिक्र करूंगा। दोस्तों आपको बताऊंगा डिग्री पे आधारित प्रश्न जो पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन मैं बताऊंगा, और कोण संबंधित तीस अंश साठ अंश दे करके भी प्रश्न पूछा जाता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं जिक्र करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा प्लीज़ देखिए। और अभी तक फर्स्ट पार्ट आपने क्लॉक का नहीं देखा दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, वहाँ से फर्स्ट पार्ट आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं दोस्तों। जब भी डिग्री से संबंधित हम प्रश्न को सॉल्व करेंगे तो हम सूत्र याद करके रखेंगे। सूत्र होता है दोस्तों साठ एच माइनस ग्यारह एम अपान पूरे का टू होता है। ये फार्मूला होता है डिग्री पर आधारित जब भी प्रश्न सॉल्व करेंगे। और यहाँ एच का मतलब होगा हावर से मतलब होगा दोस्तों, एम का मतलब मिनट से होगा। और ये सवाल लगाते वक्त आप पूरी तरह से समझ लेंगे। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ ध्यान देना है दोस्तों कि जब भी हम क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करेंगे, आपका आंसर अगर निगेटिव में आता है तो हम पॉजिटिव मान के चलेंगे, मतलब आपको निगेटिव आएगा फिर भी हमें पॉजिटिव ही मानना है। तो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं इस वीडियो का। दोस्तों वीडियो का पहला क्वेश्चन दिया गया है, किसी घड़ी में सात बज के तीस मिनट हो रहे हैं, उस वक्त जो है घंटे और मिनट की सुई के बीच की डिग्री का कोण कितना होगा। तो मैंने जैसे अभी जिक्र किया दोस्तों, इसमें सूत्र क्या है, साठ एच करना है माइनस जो है ई आर एम अपॉन टू कर देना है, और डिग्री से संबंधित जो भी क्वेश्चन होंगे इससे सिंप्लीफाई हो जाएंगे। अब यहाँ हम क्या करेंगे, साठ मल्टीप्लाई सेवन कर देंगे, चूँकि सात घंटे हैं दोस्तों, फिर माइनस करेंगे ग्यारह कर देंगे, तीस मिनट है, मिनट के प्लेस पर मिनट के वैल्यू को पुट कर देंगे और अपान टू कर देंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्तों। तो यहाँ पर चार सौ बीस हमारा हो जाएगा, माइनस हो जाएगा हमारा तीन सौ तीस हो जाएगा इस तरह से, और हम अपान टू कर देंगे। अब घटाएंगे दोस्तों तो हमारा नब्बे आ जाएगा, नब्बे बटा दो होगा। अब काट देंगे, दो चौक आठ हो जाएगा, दो पंचे दस, तो ये पैंतालीस अंश आ जाएगा, जो कि अल्टरनेटिव सी है। इस तरह से पहला क्वेश्चन हमने सिंप्लीफाई किया दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं इस वीडियो का। क्वेश्चन नंबर दो की बात करेंगे दोस्तों कि पाँच बज के पैंतालीस मिनट हो रहे हैं, तो बोला कि जो मिनट और घंटे की सुई के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो सिंपल है, हमें वही सूत्र अप्लाई करना है करना है दोस्तों साठ एच कर देना है, माइनस करना है ग्यारह एम कर देना है दोस्तों, अपान टू कर देना है इस तरह से। और हमें क्या करना क्या है, इसके प्लेस पे जो है वैल्यू को पुट कर देना है, साठ मल्टीप्लाई फाइव कर देंगे दोस्तों इस तरह से, और माइनस का साइन करेंगे, ग्यारह मल्टी अप्लाई कर देंगे, पैंतालीस मिनट का कर देंगे, अपॉन टू कर देंगे, इसका गुणा करेंगे दोस्तों तो तीन सौ हो जाएगा हमारा ओवरऑल, और माइनस कर देंगे, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ पंचानवे हो जाएगा हमारा, और अपॉन टू कर देंगे दोस्तों। जब इसको हम लेस करेंगे तो हमारा वन नाइन्टी फाइव आ जाएगा, और आप डिवाइड बाई टू कर देंगे दोस्तों। अब दो से जब भाग देंगे दोस्तों तो दो दो नौ अठारह हो जाएगा और दो सौ चौदह हो जाएगा, बचेगा एक दोस्तों। तो हमारा जो रियल आंसर होगा अल्टरनेटिव फर्स्ट होगा इस तरह से। तो उम्मीद करता हूँ दो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा जो डिग्री से संबंधित क्वेश्चन था। अब इस वीडियो का तीसरा नंबर का क्वेश्चन जिक्र करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड बताने से पहले आपको बता दूं दोस्तों, जब घंटे की सुई बारह पे होगी तो उसके प्लेस पर जीरो मानना पड़ेगा आपको, तभी आपका डिग्री का कोड जो है उनके बीच का अंतर निकल पाएगा। तो ये विशेष इंपॉर्टेंट चीज़ हमें याद होना चाहिए। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे तो आपको परफेक्ट समझ में आ जाएगा। तो क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन जैसे थर्ड नंबर का क्वेश्चन दिखाई दे रहा है दोस्तों, कह रहा है कि यदि किसी जो घड़ी में बारह बज के बीस मिनट हो रहे हैं तो उस समय घंटे और मिनट की सुई के बीच में डिग्री का कोण कितना होगा। तो मैंने बताया अगर बारह है दोस्तों तो हमें करना क्या है, फार्मूला तो वही अप्लाई करना है। और जो है जैसे मैंने दो सवालों में आपको ऑलरेडी बताया, यहाँ एच के प्लेस पर बारह ना रख करके जीरो रखना पड़ेगा दोस्तों। तो साठ मल्टीप्लाई जीरो रख देंगे, माइनस करेंगे ग्यारह मल्टीप्लाई दो बीस कर देंगे, अपन टू करेंगे इस तरह से। इस क्वेश्चन को एक बार फिर से देखेंगे दोस्तों। यहाँ पर मैंने बताया कि अगर बारह है दोस्तों तो हमें जो है घंटे के प्लेस पे जीरो मानना है बस, और आपको सेम प्रोसेस करना है। तो हमें क्या करना है, साठ मल्टीप्लाई जीरो कर देंगे, माइनस इलेवन मल्टीप्लाई सौ बीस कर देंगे, अपॉन टू करेंगे। अब साठ से मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे दोस्तों जीरो होगा, उसका वैल्यूएशन ही कुछ नहीं होगा, माइनस कर देंगे, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा दो सौ बीस होगा दोस्तों, अपन टू कर देंगे, दो एक नम दो, एक सौ दस आ जाएगा माइनस। और जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था तो निगेटिव का ध्यान नहीं देना है, माइनस हमें नहीं लेना है, पॉजिटिव ही समझना है। तो इसका अल्टरनेटिव फर्स्ट होगा। इस तरह से हमने तीन क्वेश्चन आपको सिंप्लीफाई करके दिखाया। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो का नंबर चार क्वेश्चन बात करेंगे तो कह रहे हैं किसी घड़ी में चार बज के सैंतालीस मिनट हो रहे हैं तो जो है सुई बीच में, मतलब जो घंटे और मिनट की सुई बीच में कितना डिग्री का कोण बनेगा। सेम क्वेश्चन है दोस्तों, हमें फिर वही फार्मूले अप्लाई करना है। साठ एच कर देना दोस्तों, ग्यारह एम करना है, अपॉन टू कर देना है। अब यहाँ पे हमने वैल्यू को पुट कर देना है, साठ मल्टीप्लाई फोर कर देंगे, आप माइनस कर देंगे ग्यारह मल्टीप्लाई फोर्टी सेवन कर देंगे दोस्तों, अपॉन टू कर देंगे। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये दो सौ चालीस होगा, जैसे और माइनस कर देंगे, इसका मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों पाँच सौ सत्रह हो जाएगा, अपॉन टू कर देंगे। पूरा ओवरऑल अब इसको अगर घटाएंगे तो हमारा टू सेवन सेवन आ जाएगा, अपॉन टू कर देंगे दोस्तों। इसको आप कट करेंगे तो दो एक नम दो होगा, दो तीन छः होगा, दो आठ सोलह हो जाएगा दोस्तों, एक रिमेन में बचेगा तो वन अपॉन जो है टू हो जाएगा इस तरह से। और तो राइट आंसर जो होगा वो जो है अल्टरनेटिव डी होगा दोस्तों। इसमें आंसर नहीं दिया है, इसका जो आंसर होगा एक सौ अड़तीस सही एक बटा दो होगा जो राइट आंसर होगा, जो मैंने इस तरह से आपको बताया। तो अब क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं दोस्तों। जैसा देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव सेम है, तो आप ये एक बार फिर से रिपीट हो गया है क्वेश्चन, तो ये उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप स्वयं सॉल्व कर लेंगे दोस्तों। चौथा और पांचवा क्वेश्चन सेम है, जो अल्टरनेटिव डी इसका सही राइट आंसर होगा, तो इनमें से कोई नहीं आएगा जैसे मैंने बताया क्वेश्चन नंबर चार में। तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। क्वेश्चन नंबर छः सॉल्व करने से पहले आपको ये सेकंड टाइप का क्वेश्चन इस वीडियो का दोस्तों। अब यदि थीटा लेकर के समय पूछा जाए तो निम्न सूत्र को फॉलो करना है। आप अभी क्वेश्चन देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों। तो थीटा दे करके अगर क्वेश्चन पूछता है तो ये फार्मूला हमें लगाना है, थीटा मल्टीप्लाई टू माइनस साठ या अपान ग्यारह करना इस तरह से दोस्तों। और इस चीज़ को पॉजिटिव निगेटिव दोनों दो बार अप्लाई करेंगे। कभी कभी निगेटिव में ही आंसर आ जाता है दोस्तों, कभी पॉजिटिव में आएगा, कभी दोनों हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो इस तरह से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अभी पता चल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं, ये हमारा फार्मूला है। तो क्वेश्चन नंबर छः की बात करेंगे, आपको परफेक्ट समझ में आ जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर छः की अगर बात किया जाएगा दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर छः में दिया है समय चार से लेकर के पाँच तक में कब दोनों सुइयां जो है बीच में इस तरह से जो है तीस अंश का कोण बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको फार्मूला जैसे कि बताया था दोस्तों कि यहाँ पर यम बराबर थीटा मल्टीप्लाई टू कर देना है और माइनस कर देना है दोस्तों साठ एच कर देना है और अपान जो है या इलेवन कर देना है। तो इस तरह से अगर सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो पहले निगेटिव हम लेंगे दोस्तों, फिर पॉजिटिव लेंगे। क्योंकि यहाँ पर सी अल्टरनेटिव ए और बी दिया है तो हो सकता है दोनों इसमें अप्लाई किया हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। थीटा के प्लेस पे दोस्तों हमें लेना क्या होगा, तीस अंश लेना होगा। तो यहाँ पर तीस कर देंगे और मल्टीप्लाई टू कर देंगे और माइनस करेंगे दोस्तों साठ और मल्टीप्लाई चार से पाँच का समय है तो केवल स्टार्टिंग का ही समय लेंगे हम, चार कर देंगे अपॉन टू कर देंगे, वो सॉरी इलेवन कर देंगे दोस्तों। तो ये अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो हम जो है साठ आ जाएगा और माइनस दो सौ चालीस आ जाएगा दोस्तों और अपॉन कर देंगे यहाँ पर हमें इलेवन। तो इसको जब हम लेस करेंगे, घटाएंगे दोस्तों, तो हमारा कुल मिला करके जो है एक सौ अस्सी आएगा, जो कि निगेटिव हमें तो लेना नहीं है, हमें पॉजिटिव समझ के लेना है। एक सौ अस्सी अपन इलेवन आ जाएगा। अब हमें इसे डिवाइड कर लेंगे दोस्तों तो हमारा कुल मिला करके सोलह सही इतना तो आप कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पेज की प्रॉब्लम है। तो सोलह सही चार बटा ग्यारह जो होगा ये आपका बी अल्टरनेटिव इसमें आएगा दोस्तों। और आपको बता दूं कि ये निगेटिव लगाने के बाद ये आंसर आया है। इसी फार्मूले को हम पॉजिटिव करेंगे। अब जब दोस्तों करना क्या है, साठ और एक सौ दो सौ चालीस अगर हम ऐड करेंगे दोस्तों तो हमारा तीन सौ तीन सौ बटा ग्यारह आ जाएगा। जब इसको भाग देंगे दोस्तों तो हमारा सत्ताईस सही, इतना तो आप भाग दे सकते हैं दोस्तों कि सत्ताईस सही और जो है तीन बटा ग्यारह आएगा, जो कि अल्टरनेटिव फर्स्ट भी होगा। तो इसमें जो राइट एक्चुअल आंसर होगा दोस्तों वो अल्टरनेटिव सी होगा, क्योंकि मैं आपको फिर से रिपीट कर दूं, इस टाइप का जब भी क्वेश्चन थीटा दिया रहेगा दोस्तों आंसर पूछेगा तो एक बार पॉजिटिव निगेटिव दोनों फार्मूला लगाना। फार्मूला क्या है, थीटा मल्टीप्लाई टू माइनस साठ या अपान इलेवन करना है दोस्तों, और थीटा के प्लेस पर ही आपको ये वैल्यू को पुट करना है, मल्टीप्लाई टू करना है दोस्तों, और टाइमिंग के स्टार्टिंग का ही पॉइंट लेना है, चार पाँच जो भी दिया है। इस चीज़ को ये फार्मूला पे आप पॉजिटिव एक बार निगेटिव रखेंगे, आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन सही आपको परफेक्ट समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं तो और अच्छे से समझ में आएगा इस वीडियो का। सेम क्वेश्चन है दोस्तों, सात नंबर का क्वेश्चन। तो हम इसमें फार्मूले नहीं नोट करेंगे आपको, क्योंकि सॉल्व करने में समस्या होती है, तो फार्मूला ऑलरेडी आपको पता है दोस्तों। पहले यहाँ पर दिया गया है कि चार से लेकर के पाँच तक घंटे और मिनट की सुई कब समकोण होगी। दोस्तों समकोण की स्थिति कब होगी, समकोण मतलब होता है नब्बे अंश का। तो हमें मैंने सूत्र बताया था कि थीटा मल्टीप्लाई टू करना है, तो थीटा के प्लेस पे नब्बे लेंगे, माइनस मल्टीप्लाई टू कर देंगे, माइनस करेंगे दोस्तों साठ कर देंगे टाइम, और साठ के साथ मल्टीप्लाई हम करेंगे टू का, चूँकि स्टार्टिंग का ही जो है वो सॉरी सॉरी यहाँ पर चार है तो स्टार्टिंग का चार लेंगे दोस्तों हम, तो यहाँ पर चार मैंने लिख दिया और अपन इलेवन कर देंगे इस तरह से। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे दोस्तों तो हमारा एक सौ अस्सी हो जाएगा और मल्टीप्लाई इसका करेंगे तो दो सौ चालीस हो जाएगा इस तरह से, और इलेवन हो जाएगा दोस्तों। और ओवरऑल जब घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा कि साठ बटा जो है ग्यारह आ जाएगा दोस्तों। और जब इसको हम भाग दे देंगे तो हमारा आप इतना तो कर सकते हो। अब ग्यारह पाँच पचपन हो जाएगा दोस्तों, पाँच से ही पाँच बटा ग्यारह हो जाएगा, जो कि आपको ये दिख रहा है अल्टरनेटिव फर्स्ट में पाँच से ही पाँच बटा ग्यारह आ गया। तो ये मैंने निगेटिव करके लगाया दोस्तों, इसी फार्मूले को पॉजिटिव लगाएंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव का मतलब दोस्तों करना क्या है, यहाँ माइनस आपने किया है तो यहाँ प्लस कर देना है, बस एक सौ अस्सी प्लस कर देना है, दो सौ चालीस कर देना है, अपॉन टू कर देना है, वो इलेवन कर देना है। इस तरह से जब भाग देंगे चार सौ बीस बटा ग्यारह हो जाएगा, और जब डिवाइड करेंगे तो ये हो दोस्तों।
थर्टी एट सही दो बटा ग्यारह हो जाएगा, जो कि अल्टरनेटिव बी में दिया है। तो इस तरह से जो राइट आंसर होगा वो हमारा डी अल्टरनेटिव होगा दोस्तों। इसमें ए बी दोनों राइट होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको परफेक्ट समझ में आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। और डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दिया है, पहला वीडियो ज़रूर वॉच कर दे दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें दोस्तों वीडियो के में, और ताकि मैं अगला वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you for watching this.